बेटा, वोट देना बहुत जरूरी है काहें? अब अच्छे केंडिडेट को वोट दोगे, तो अपना देश आगे जाएगा ना? फिर क्या होगा? फिर क्या? देश आगे जाएगा अपना, अच्छे कालजेस बनेंगे, हास्पिटल बनेंगे उससे क्या होगा? तेरा दिमाग उटने में है क्या? अपना देश आगे जाएगा, तो फायदा किसका होगा? किसका होगा? अबे जाहिल, तेरा होगा फायदा, पबलिक का होगा फायदा ये दुनिया क्या है? सब कुछ मोम आया है खाना, पीना, जागना, उठना, बैटना, सोकर उठना, फिर जागना, फिर से सोना, घूमना, टहलना, स्कूल जाना, पड़ाई करना, काम करना, इससे क्या है? सब कुछ मोम आया है वास्ताव में हमारा जीवन, खुसियां, संतुष्टी और आनंद का सुरोत रहे हमें अपनी आत्मा के साथ वारतालाब करना चाहिए ताकि हम वास्ताविक्ता को पहचान सकें और इसे समझ सकें लेकिन मैंने तो सिर्फ वोट देने को बोला था ये वोट एलेक्शन क्या है? सब कुछ मोम आया है इस बरहे मांद संसार का मालिक तो सिर्फ एक है हाँ वो तो ठीक है लेकिन इस बार वोट किसको दे रहे हो? पहले ये बताओ ये वोट क्या है? बताओ सब कुछ मोम आया है खाना, पीना, उटना, जागना, बैठना, सोना चुब बानसारे दिमाग खराब कर दिये एक गंटे से बकवास सुन रहे हैं तुमारी वैसे तुम लोग किसको वोट दे रहे हो? किसी को नहीं देंगे काहें? जाएंगे एक गंटा तो लगेगा कम से कम वोट देने में उससे सही इस्टाग्राम पर रील नहीं चला लेंगे हम तब बैटा जिन्दगी पर रील चलाओगे तुम इस्टाग्राम पर कुछ उखाड नहीं पाओगे जिन्दगी में तुम अपने लिख के दे रहा हूं मैये तुमारे जैसे लोगों की वज़े से हम लोग पीछे हैं आज इस बुड़े को किसने बुला लिया यहां पर दिमाग खराब कर दिया फाल तुमें और तुम किसको बुड़ दे रहे हो जो ज्यादा पैसा देंगे उसी को देंगे पैसा? कैसा पैसा? अड़े चाचा आप नहीं जानते हो का वोट देने के लिए सत्तर वाली सीसी भी मिलती है और पैसा भी मिलता है बिल्कुल फिरी में कहां मिलती है भाई? मुझे तो नहीं मिली अभी तक तुम बोल लेते हैं यह सब मोम आया है ना? पैसा उस तक सम्मोम आया है ना? अरे तुम जैसे लोगों को बस सुबा साम लतिया हो बानर और तुम पैसे लेकर वोट देते हो? पैसे लेकर अगर वोट दोगे ना बेटा एलेक्शन से पहले वो तुमारे चंड़ों में होंगे और एलेक्शन के बाद तुम उनके चंड़ों में होंगे पूरा दिमाग खराब कर दिया वैसे हम सोच रहे हैं हम भी एलेक्षिन में खड़े हो जाएं सुने हैं बहुत तैसा मिलता है शकल देखिए अपनी कठपा जैसी सकल है एलेक्षिन में खड़े होंगे एलेक्षिन में अभी खड़े नहीं हुए हेटर पहले से आ गए भाई फुल जबोट है आप खड़े हो इए ये बुड़ा पागल है इसकी बार मसुनी है क्या कहा अरे सही तो कहा है भाई फुल जबोट है आप खड़े हो इए अच्छा ये बताओ एलेक्षिन में खड़े होकर कौन सा काम करोगे सबसे पहले गरीबी मिटाएंगे वो कैसे हम एक कानून बनाएंगे जिसमें जितने भी गरीब होंगे उनके बच्चे पैदा करने पर रोक लगा देंगे फिर आने वाले 10 से 15 सालों में सारे गरीब मर जाएंगे सिर्फ आमीर लोग बचेंगे इस दुनिया में वैसे भाई तुम भी तो गरीब हो भीक मान कर खाते हो इसका मतलब तुम भी बच्चे पैदा नहीं कर पाओगे अबे भाई ये तो मैं भूली गया ये वाला प्लान कैंसिल और हमारा अगला प्लान ये है कि हर घर घर में 70 वाले सीसी और 500 रुपया दिया जाएगा इसलिए कहते हैं दोस्तों पढ़ाई करना क्यों जरूरी है अपना वोट उसे दे जो आपके लिए और आपके बच्चों के लिए और आपके परिवार के लिए कुछ करे जो आपको नौकरी दिलाने के लिए कुछ करे और धर्म और जाती के नाम पर वोट ना दे और जो वोट मांगने आए पूछो उनसे अगले 5 साल तक तुम मेरे देश को आगे बढ़ाने के लिए क्या करोगी वोट इस यूर राइट और यूर डूटी यूज यूर राइट फुल्फिल यूर दूटी